तो हेलो भाई लोग, welcome back to my channel. मेरा नाम है राजीव यादव और आज हमारे वीडियो का इस टॉपिक है Motors को रीअरेंज करना। सबसे पहली बात तो अगर आप एक ड्रोन बनाना चाह रहे हो और एक पुशर ड्रोन बनाना चाह रहे हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे बनाया है एक दोस्त का हमारा जो हमारे सब्सक्राइबर हैं, तो एक्चुअली में अगर आप देखोगे हमने अपने स्टैक को ऐसे प्लेस करते हैं नीचे से, नीचे की तरफ से, तो जिसकी वजह से betaflight के जो एक डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन है मोटर की वो होती है, ये फर्स्ट मोटर होती है, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ। लेकिन हम अपने ड्रोन को उड़ाएंगे तो ऐसे नहीं उड़ाने वाले तो हम ऐसे हैं, तो यानी हमारा स्टैक अब उल्टा हो चुका है। उसके हिसाब से उसको तो क्या लग रहा है भाई ये मोटर फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है और ये फोर्थ है। लेकिन हमें ऐसे करना नहीं, हमें इसे पहले थोड़ा ठीक करना पड़ेगा betaflight में जाके। तो सबसे पहले तो आपको ये चेक करना पड़ेगा कि आपकी कौन सी मोटर को कौन सी नंबरिंग देनी है। और सबसे पहले ये चेक कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल जो सही मोटर कॉन्फ़िगरेशन होगा वो ये होगा, ये वन टू थ्री और फोर। लेकिन एक्चुअली में ये जो मोटर है, ये वाली मोटर है हमारी थर्ड मोटर। थर्ड को हम कन्वर्ट करेंगे अपनी फर्स्ट मोटर में। उसके बाद ये जो मोटर है ये एक्चुअली में फोर्थ मोटर है, इसे हम कन्वर्ट करेंगे सेकंड मोटर में। और ये जो मोटर है हमारी जो फर्स्ट मोटर है, इसको बोलेंगे भाई तू फर्स्ट नहीं है, अब तुझे तेरा काम हो गया, तू थर्ड मोटर है। एंड अगेन यहाँ पे जो सेकंड मोटर है उसे हम कन्वर्ट करेंगे हमारी फोर्थ मोटर में। ये सारी चीज़ें आपको भी चेक करनी पड़ेंगी। अगर आपने अपने ड्रोन में स्टैक को नॉर्मल नहीं कहीं और तरीके से लगा रखा है तो आपको अपनी Motors को रीअरेंज करना पड़ेगा। अब हम चलते हैं betaflight में आगे काम के लिए। तो भाई यहाँ पे मैंने अपना betaflight ऑन कर लिया है और जो मेरा speedybee का स्टैक था उसे कनेक्ट कर लिया है। आपको इस स्टेप के लिए मैं एक चीज़ आपको फिर बता देता हूँ, Motors को रीअरेंज करने के लिए दो तरीके होते हैं। सबसे पहला जो तरीका होता है तो काफ़ी आसान होता है भाई, जो हमारे betaflights के लेटेस्ट वर्जन है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ betaflight का 4.5.1, तो उसमें आपको Motors के टैब में ही यहाँ से आप आसानी से कर लोगे। दूसरा तरीका होता है सी एल आई के टैब में जाना, वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। फर्स्ट मोटर के जो हमारा तरीका है, इसमें हमने कनेक्ट कर लिया हमारी मोटर और भाई जो सॉरी हम, हमने कनेक्ट कर लिया हमारी बैटरी। मैं फिर बोल देता हूँ, हम तो जुगाड़ू काम कर रहे हैं, आप बिल्कुल भी ऐसा मत करना। प्रोपेलर्स को तो अटैच करना ही नहीं है इस काम के लिए, और बैटरी को भी लगाओ तो ढंग से लगा लेना। ये तो मैंने बस एक वीडियो बनाने के लिए आपको ढंग से समझाने के लिए कर दिया। सबसे हम पहले चले जाते हैं हमारे Motors के टैब में, और यहाँ Motors के टैब में आपको दिख रहा होगा रीऑर्डर Motors का एक ऑप्शन आ रहा है। फिर से बोल देता हूँ, अगर आप betaflight का लेटेस्ट या फिर एकदम न्यूअर वर्जन यूज़ कर रहे हो तभी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ये। यहाँ पे रीऑर्डर Motors में हम जैसे ही जाएंगे, <laughs> यहाँ पे लिखा भी है, सेम वही बात बता रहा हूँ, अपने प्रोपेलर्स को अटैच मत करना। यहाँ पे मैंने तो कर रखा है, कोई नहीं, लेकिन देख लेंगे। एंड यहाँ पे I understand the risk, start. अब जो भी मोटर आपकी रोटेट हो रही होगी, आपको बस वो बताना है कि भाई ये हमारी फर्स्ट मोटर है और ये फर्स्ट रोटेट हो रही है, आपको अपनी बस सिंपल सी यहाँ पे जाके उसे सेलेक्ट कर देना है। अब उसके बाद हमारी सेकंड मोटर रोटेट हो रही है, हम जाएंगे और सेकंड को सिलेक्ट कर लेंगे। और ये जो थर्ड मोटर है वो है हमारी यहाँ पे, वहाँ पे शायद कोई नट रखा हुआ है, लेकिन वो फोर्थ मोटर है।
अब ऐसे करने के बाद हमें कुछ भी नहीं करना। स्टार्ट ओवर का अगर आपने कोई गलती कर दी तो आपको ऑप्शन मिलता है यहाँ पे स्टार्ट ओवर करने का, वरना हम यहाँ पे सिंपल सी बात है, बस एक सेव का ऑप्शन सिलेक्ट कर देंगे, डिस्कनेक्शन होगा, फिर से हम कनेक्ट कर लेंगे। अब जो हमारा दूसरा तरीका है सी एल आई के टैब में जाके, ये थोड़ा पुराना तरीका है, लेकिन अगर आप भाई यूज़ कर रहे हो अगर आप पुराना सॉफ्टवेयर तो आपके लिए ये तरीका। कुछ नहीं करेंगे हम, यहाँ पे ज़रा चले जाते हैं सी एल आई के टैब में। सी एल आई के टैब में जाके हमें रिसोर्स का कमांड टाइप इन करना है, R E S O U R C E. यहाँ पे हमें कमांड टाइप कर दिया तो काफ़ी सारे एल्गोरिदम्स आए हैं। कुछ नहीं करना हमें, बस रिसोर्स मोटर को फाइंड करना है। आप यहाँ पे देख भी सकते हो रिसोर्स मोटर वन से लेके चार, मतलब ऑफकोर्स ही बात है हम चार मोटर से क्वाड कॉप्टर बना रहे हैं, तो इन चारों इंस्ट्रक्शंस को हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे। और आप लोगों के लैपटॉप पे एक नोटपैड का फंक्शन होगा, ऐप होगा, जो भी होगा भाई, कुछ नहीं करना है, बस इसे ओपन करना है और यहाँ पे इसे ज़रा पेस्ट कर लेते हैं और थोड़ा सा नीचे जाके एक बार फिर से पेस्ट कर दो इसे। अब ये जो हमारी जितनी भी motors की वैल्यूज़ हैं B zero six, B zero four, B zero three, जो जो नंबर है उन्हें कुछ नहीं करेंगे, हम नन कर देंगे, यानी कुछ भी नहीं है भाई। यहाँ पे सारे नन करने के बाद एक बार इसे ज़रा कॉपी कर लेते हैं इस सेम इंस्ट्रक्शन को। और वही हमारे betaflight के जो सी एल आई का टैब है, कुछ नहीं करना भाई, बस जाके एक बार ज़रा पेस्ट कर देते हैं इसे एंड कमांड को एंटर कर दिया। अब हमारी जितनी भी motors की नंबरिंग थी, मतलब जो betaflight ने बाय डिफ़ॉल्ट मोटर को नंबर्स दे रखे थे कि भाई आपका ये नंबर है, ये नंबर है, कोड वर्ड दे रखा था, वो हमने अब सब फ्री कर दिया। अब ज़रा चलते एक बार फिर से हमारे नोटपैड एरिया में और यहाँ पे जाके आपको एक चीज़ बताता हूँ। अब जो हमारी फर्स्ट मोटर है, जो बाय डिफ़ॉल्ट हम, हम यूज़ करने वाले हैं एक्चुअली में, तो जो हमारी फर्स्ट मोटर है एक्चुअली में थर्ड मोटर है, तो हमें हमारी जो थर्ड मोटर की वैल्यू है, जो उसका कोड दे रखा है बाय डिफ़ॉल्ट इन्होंने, तो B zero three, B zero four उसे हम टाइप इन कर देंगे यहाँ पे। उसके बाद जो हमारा मोटर नंबर टू है, यानी ये जो हमारी सेकंड मोटर होगी, इसका जो एक्चुअली में फोर्थ मोटर थी, तो फोर्थ मोटर होने के हिसाब से बी जीरो सिक्स इस नंबर को हम टाइप इन कर देते हैं। उसके बाद जो मोटर नंबर थ्री है, ये वाली, ये एक्चुअली में फर्स्ट मोटर है, तो फर्स्ट मोटर ए फिफ्टीन। और उसके बाद जो हमारी लास्ट मोटर है, फोर्थ मोटर होगी हमारी यहाँ पे एकदम, वो एक्चुअली में हमारी सेकंड मोटर, तो सेकंड मोटर की वैल्यू है बी जीरो थ्री। अब मैंने सारी वैल्यूज़ तो पुट इन कर दी है, अब कुछ नहीं करना, एक बार फिर से इसको कॉपी कर लेते हैं।
और वापस से हम अपने Cli के टैब में आ चुके हैं। यहाँ पे आते ही एक बार ज़रा इसे पेस्ट करना है और हम हमारे अपने कमांड को एंटर करना है। ये सब करने के बाद आप सेव टू फाइल कर देना। यहाँ पे ऑप्शन आ रहा होगा, दिख नहीं रहा कैमरा में, कोई नहीं, मैं नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने पहले से कर रखा है, बस आपको बताने के लिए था। आपको बस सेव टू फाइल करना है एंड सारा काम हो चुका है, आपकी Motors अब रीअरेंज हो चुकी है। तो भाई ऐसी ज्ञान की वीडियोस देखने के लिए ज़रा कभी कभार सब्सक्राइब भी कर दिया करो, हमें भी मोटिवेशन मिलता रहेगा ऐसी और भी वीडियोस को बनाने के लिए। तो भाई इस वीडियो को तो ये एंड करते हैं। Thank you very much for watching this video.